असलाम वालेकूम गूड इवनिंग एब्रीवन वेलकम बैक माई न्यू व्लोग दोस्तों मैं हूँ आपका होश चमी मैंमन अब्धा स्वागत मेरे चैनल श्री व्लोग तो दोस्तों नहटावर में एक बार फिर लग चुकी है नुमाईश तो चलिए मैं आपको एक लोगर दिखाता हूँ यहां आगी दुबान है और भी काजिबू चलिए चल देकर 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 तो यह देख सकते हैं आप यह कोई डानस्वार का इंड नहीं बदूए यह है परांटे के पेड़े और यहां पर बनना है परांटा और उस तरफ है अलवा सर्दी बहुत जबरदस्त हो रही है तो इस वक मज़ा रहा है बट्टी के दो रहे तो इस तरफ बेच रहे हैं यह भाई अलवा परांटा सितारा होटल भाई क्या रेट अलवा परांटा 140 एकसो साथ रुप है अलवा परांटा और यह शौप है सितारा होटल आप देख सकते हैं यहँआ पर बैठे हुए हैं अमारे बड़ अबबवी कैसे हो तो माशाल्ला यहां पर यह क्या एं जीए अच्छा और यह अच्छा माशालला तो आप देख सकते हैं यहां पर और भी आइटम है हल्वा प्राउटे के लावा चेश्मे हल्वा प्राउटे और सौफ्टी के बाद चलिए मैं आपको मीना बादार थोड़ा सा एक्प्लोर करके दिखाता हूँ यहां से शुरू हो रहा है मीना बादार एक है फैशन वाच पर आप देख सकते हैं मफरल है और गुस्तरवी के आइटम यहां पर तोपे लगे हुए हैं और वाच वगएरा तो यहां से हो रहा है मीना बादार शुरू पांच रुपे हर आइटम पांच रुपे हर वाले पांच रुपे पांच रुपे पांच रुपे पांच रुपे पांच रुपे और मिर्दा क्रॉकरी हाउस पर आप देख सकते हैं यहां पर तरह तरह के कप है और यह चाइनीज आइटम है उबर चाइना की आइटम है और यह नीचे देशी है कप और सामने आप देख सकते हैं बहुत ही खूश्चार्ट डिसाइन ही वाए, सबसे उपर जार है, नीचे कप है, ये केडली के साहथ है, और ये देख सकते हैं अब ये लोगल कप या पर, और ये कुछ कुच इस्टैन्ड में लए हुए कप है, ये सुरही है, और पीछे आप देख सकते हैं कि आप पर जार और नीचे कपी कब है कैसे हैं आप? कैसे हैं आप ज़ुए है आप दौत है तो सर ज़ा सा बता दे एं कुछ रेट कहाँ से शुरू है और कहां खतल है 60 रोपी से लेका 300 रुपे गए 6 में करेक्पर गए 30,60 रूबे के 3,6 और 35,6 तर आप सुन सकते हैं भाई जान बता रहा है मिर्ज़ा भाई के यहां पर जलता है, यह 16 रूबे, और जो वो स्पेशल लगके हैं, तिन सु रूपे तक साई ट ही तर आप देख सकते हैं और यहां पर काँश की भी क्रागरी है, यह देखें यहांपर कुछ जग वगारा और उधर सामने ग्लास वगारा और यहांपर देखें बहुत ही खूर्च यहांपर जाया यह चाइना की आइटम है यह जो है फाइवर नहीं है यह यह वो है यह क्या कॉल्टी होती है चाहिना क्वाल्टी क्या होती है बहुत चाहिना पत्थर चीनिया यह और यह और देर से भी आवाद आ रहे हैं तो यह माशारला अच्छे चरेड है और यह यह ब्लेट यह 800 रुपर की च्छा है यह चाइना की जो है मैं जो है हाफ दर्जन की बाद चले यहाँ पर साड़े तीन जुर्वे और देख सकते हैं उपर तो माशाला यह चीज यूनीक लगी और बढ़ी है यह अच्छी लगी है जबरदार दोस्तों बहुत ही ज्यादा स्टॉड है इन डब्बों का यह देखें यह प्लास्टीक में है यह इसका रक्कन है और यह बाउल है काफी हैवियर साट रुपर का एक है कीचन की ऐसे शिरीज है और यहां पर जो आदेखें बहुत खूशूरत बाउल बगारा रखे वह और यह कैसे दिये बाउल 130 रुपे का पर 20 और यह प्लेट साड़े 300 की 6 यह भी अच्छी लग रहे हैं बढ़िया है यह युनीक आइटम लाए तुम आपके इस बार अच्छी है यह तो आप देख सकते हैं यहां पर किचन की आइटम बहुत अच्छी है उदार आ रहा हुआ है इसी में छोटी प्लेट हैं यह कैसे दिया है यह 200 रुपे की 6 है और यह वाली से में रेट है बस कलर का फ़रग है और यह बावल इसकी एक सोस्टी की 6 है यह अच्छा लग रहा है इसमें चाइव अगरा भी ले सकते हैं और यह यह प्रच कितने हैं यह इतने की एक सोस्टी की यह यह तो यह आप देख सकते हैं यह बहुत खूबसूरत आइटम है और सब्सक्राइब में भी है यह बताएं है यह एक सोस्टी की है यह रख्यू हुई है क्रॉगरी की आइटम बहुत ही खूबसूरत और देखें बहुत ज्यादा ऐसे स्ट्रीज हैं यहां पर किचन की बहुत ज्यादा आइटम है छोटी-चोटी पलेटे भी हैं यहां है इस वाई शॉप अलग-अलग रेट के यहां पर जो है आप देख सकते हैं काफी कुछ ट्वाइज है बच्चों की अभी सीडी ट्रैक्टर है और जी स्कूटर है बंदूख है काफी कुछ जा है यहां पर जो है मेले के अंदर लगा हुई है यह शॉप बहुत ही खूबसूरत और देखें य यहां पर जो है देख सकते हैं इसी तरह की ट्वैज शॉप इधर है एक अथर है और एक इधर लगी हुई है और यह दी गई है गैरली बाहर जाने की मेन एंटरी तो इस तरफ यहां पर भी 20 रुबे हरमाल की आइटम आप देख सकते हैं यहां पर 20 रुबे में क्वाइल्टी तो बस ऐसी होती है कोई जादा खास नहीं होती है दिल बहलाने में लिवाद है 20 रुबे हरमाल यह 10 रुबे हरमाल इस तरफ तो यह 10 रुबे हरमाल इस तरफ आप देख सकते हैं तो दोस्तों इस तरफ है ट्वाइर और मीना बादार और चलिए सामने यहां पर जाए जहां पर दी गई है चार्ट वगरा की शौब यहां पर इस बार जाए चिकन हलीम भी आया है देखे आप सामने यह हलीम की शौब है और इस तरफ चिकन फ्राई है और यह बीच में एक स्टॉल है और उस तरफ हसन फास्फूड भी है यह देखे सामने और इस तरफ भी फास्फूड उस तो मीना बादार और हरमाल टॉइस वगरा की शौप पार करने के बास इस सेक्शन में जो जिस सेक्शन में हम जा रहा है उस तरफ लगे हुए है जूले तो यहां पर एडवेंचर है और बच्चों के लिए चक्री वगरा चलिए इस तरफ बच्चों की चक्री और बच्चे इसमें जो है इंज्वाई करते हुए देखे यह बैटे हुए बच्चों का डिस्को जूला आप देख सकते हैं यहां पर जो है यह जैबरा तना घूम है आप देख सकते हैं देखें यह बिचारा बिल्गुल अकेला घूम रहा है अकेला ही चक्कर लगा रहा है कोई पुरसान है हाल लेने वाला भी नहीं है इसका तो यह सक्चन है जूलों का और यहां पर दाया तरह तरह के जूलों के लगे हुए तो इस तरफ लगा हुआ है डिस्को मेलब अगा सब से एक्ट्रैक्शन जो कर रहा है वह जूला सबसे बड़ा जूला आप देख सकते हैं तो एक जूला आप यह देख सकते हैं यहां पर इस तरफ है बच्चों का मिक्की माउस जंबिंग पैड इस तरफ है काला जादो दोस्तों मैं बिल्कुल मेले के एंड पार्टिशन में खड़ा हुआ हुआ है यहां यह खत्म हो जाता है मैं खड़ा हुआ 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 इस तर ड्रेगन मेट्रो पर और मेरे पीछे आप देख करें यह है यह है ड्रेगन मेट्रो ट्रेंड आप यह है भारतिये रिंग इस्तॉल और यहां पर रख्य हुए है अलग अलग आगे सेलफी पॉइंट और यहां पर बच्चे के बना रहा है अपनी सेलफी दोस्तों जूले राइट्स के सेक्शन में ऐसा महसूस हो रहा है कि बच्चों को इंप्रेस करने के लिए चक्रिया बहुत जादा है डाइनसार बड़ा जूला और एक डिस्को जूला इसके अलावा मो यह है मीना बाजार और तो यह है 10 रुबे हरमाल शौप यहां पर जो है आप देख सकते हैं कोई दितन की कोई खास नहीं होती लेकिन बस 10 रुबे हरमाल है अब जो है मिट्टी के बरतन की भी शौप लगी होए देखें यहां पर जो है स्लेंडर की एक बुल्लक वगरा है और कापी आइटम है पूट कैमल की सवारी देखें यहां पर जो एक बच्ची पूट पर चढ़ रही है और हम करेंगे बूट की राही लाए तो दोस्तों यह है नए टॉर का एक छोटा सा मेला तो आप लोगों कैसा लगा प्लीज कमेंड हो प्लीज वाच माई वीडियो एंड सब्क्राइब टू माई चैनल तो दोस्तों मिलते हैं अब से के लिए वीडियो में तब तर के ख्याप अपना ख्याल अलाब